क्या खलाई जहाजों की नई टेक्नोलोजी सफरे मिराज से मुतासिर होकर बनाई गई है अगर आप इस टाप्रिक में इंजस्टेड है तिन कीप और मौचिए अगर आप में चैनल पर नहें तो कैसे हैं आप सब बहुत अच्छा होगा अगर आप में चैनल पर नहें तो मैं आपको बताता है चलू इस चैनल पर हम इस्लाम को एक मुझबर पहलू पेश करते हैं और नई जदीज साइसिक तैक्नोलोजी खलाई जाजों के इस्तमाल की जारी है क्या उसका तालूप सफारे मिराज से है बिसनस इंसाइबर का इक आर्टिकल छपा इस आर्टिकल मे एक बात शाया हुई कि एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है Breakthrough Starshot इस प्रोजेक्ट पर काम चल रहा था प्रोजेक्ट यह था कि हमें खलाई जाहाजों का इंदर बदलना चाहें ताकि हमारे खलाई जाहाज बेजर तक से सफ़ग रसे तो नतीजा ही निकला किस ताइंसदानो एक 100 Gyga Watt की लेजर गलाई बेड को इस्तिमाल किया और खलाई जाहाजों को खला में भेजा 100 गीगावाट की लेजर लाइट इतनी ताकतवर है कि अगर ये किसी शहर पर पड़ जाए तो पूरा का पूरा शहर जल सकता है इस लेजर लाइट में खलाई जहाजम को इतना तेज रफ़तार बना दिया कि उनकी रफ़तार प्रोशनी की रफ़तार की 20 फीसदी हिस्सा बन दे और वो 134 मिलियन मील्स फी घंटा की रफ़ता से सफ़र करने लगे मरीख तक पहुंचने का जो खलाई सफ़र है वो तकरीबन एक साल का है मंगर जब खलाई जहाजों ने लेजर लाइट को इस्तेमाल किया ताकत के लिए तो खलाई जहाज सिर्फ चंद डिमों में मरीख तक पहुंच गए है अब आपसे एक सवाल है कि क्या आप जानते हैं कि नासा किस इंडन को इस्तेमाल करता है खलाई जाजों के लिए परेशान नहों ये बात मुझे भी नहीं पता थी ये मेरे इल्ब में भी इदाफा भी रिसर्च के दोड़ा नहीं है नासा लिकूइड हाइडरोजन को इसकता है अपने खलाई जाजों में इनल के तौर पर लिकूइड हाइडरोजन इको फ्रेंडली भी है यानि महुलियात के लिए अच्छी भी है और यह कि बहुत ताकत वर भी है बहुत ताकत देती है खलाई जाजों को लेकिन अब साइंसदानों में इस बात पर तफक्र करना शुरू किया है कि हम लिकुर हैडोजन को क्यों विरूस करें हम रोशनी की ताकत को खनाई सफर के लिए क्यों इस्तिमान नहीं करें यहां से बात आती है सफर मिराज हुजैफर बिनल्यमानी से मरवी है कि शबी मिराज के दें आता है कि जहां मुहम्मद मुस्तफ़ स्वारी के इसका नाम अलबुर्राव आता है जोजैफर बिनल्यमानी ने उस पर सवार होती है जन्नत और जहांनी के नजारे की और जो कुछ आखरत के लिए तयार किया गया है वो सब कुछ देखा इस हदीस में अगर आप देखें तो रसूल इल्यमानी की सवारी का नाम बुर्राव बताया गया बुर्राव अर्वी जबान के लज़ बर्क से निकला बर्क का मतलब होता है रोश्णी और बुर्राव का मतलब होता है रोश्णियों का मजमुद्ध यानि रसूल अल्यमानी ने सफरे मिराज में रोश्णी की ताकत के साथ सफर किया अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आज चौदासु साल बाद इस ही रोश्टनी की ताकत को इस्तिमाल करते हुए साइंसदार तेज रफतारी से मरीख तक पहुशने के काबिन हो रही है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें कॉमेंट सक्षन में अपनी आजास से मुझे ज़रूर आगा करें इसलाम के एल को और मज़ूर पहलों को फेलाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जाते जाते एक छूट इसी बात आपको याद देलाता चलिए जिन्दगी में किती मुझेलात क्यों नहों किती ही मसायल कीए अपने आपको अकेला ना जाने अद्गी में अध्यूर जात हर बक्त के साथ है उस पर तवक्कल करते रही है और शुलाते रही है सुननत भी है और शब्का जारियत है और अग्यस वाज़ग कुटो इस इस मे डॉक्तर मौहिजम शेद साइन ऑफ Assalamu alaikum you all and peace upon humanity